नमस्कार, मैं डॉक्टर पवन कुमार जांगिड़, सहायक आचार्य चित्रकला, राजकीय महाविद्यालय किशनगढ़। महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय अजमेर के द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रमानुसार चित्रकला विषय के अंतर्गत एमए फाइनल ईयर में एक प्रश्न पत्र है विश्व के महान चित्रकार, जो पूर्णतया सैद्धांतिक है। इस प्रश्न पत्र के अंतर्गत विश्व के सभी महान कलाकारों के जीवन और उनके कृतित्व के बारे में हमें जानना है, सीखना है। आज मैं आप विद्यार्थियों को जोतो या Giotto नामक कलाकार के विषय में बताऊंगा। यह लगभग बारह सौ छियासठ ईस्वी से तेरह सौ सैंतीस ईस्वी के मध्य का कलाकार है, जिसको Giotto या जोतो भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत आप देखते हो, ये सबसे पहले जो जोतो Giotto द्वारा जो चित्रित पेंटिंग है वह बताई है। Giotto के बारे में कहा जाता है कि बचपन में वह भेड़ चराता था। एक बार उस मार्ग से सीमाबुए नामक एक चित्रकार जा रहा था। उसने Giotto को चित्र बनाते हुए देखा और उसकी प्रतिभा को पहचान लिया। यहाँ प्रश्न है कि सीमाबुए कौन है। सीमाबुए इटली के फ्लोरेंस स्कूल का एक प्रसिद्ध कलाकार था। इसे इटली की चित्रकला का पिता भी कहा जाता है। यूरोप की आधुनिक चित्रकला के इतिहास में प्राय सर्वप्रथम सीमाबुए का नाम लिया जाता था। कहा जाता है कि यह Giotto का गुरु था सीमाबुए। कला के क्षेत्र में इसने पर्याप्त मौलिकता दर्शाई और रूढ़ियों का इसने बहिष्कार किया। सीमाबुए ने आकृतियों को पर्याप्त स्वाभाविक बनाने की चेष्टाएं की है। सीमाबुए की एकमात्र अवशिष्ट प्रामाणिक कृति पीसा के उपासना गृह में अंकित सेंट जॉन का विशाल मणिकुटिम चित्र है, जिसमें उसने 1302 ईस्वी में कार्य किया था। इसके अतिरिक्त अन्य चित्र असीसी तथा उफीजी में भी उसके द्वारा अंकित कहे जाते हैं, जिसमें मैडोना की आकृति प्रधान रूप से चित्रित हुई। सीमाबुए ने रोम, पीसा तथा असीसी के चर्च में भी कार्य किया था। असीसी में उसने जो कार्य आरंभ किया था उसे Giotto ने पूर्ण किया। इस प्रकार ये सीमाबुए नामक कलाकार था। Giotto ने इसे अपना गुरु बना लिया और इसके साथ में कई चित्रों का निर्माण किया। यह एक चर्च का चित्र है जिसमें Giotto ने कार्य किया है। सीमाबुए ने Giotto के पिता से आज्ञा लेकर उसकी प्रतिभा को पहचानते हुए उसे अपना शिष्य बना लिया और उसे फ्लोरेंस ले गया।
वहाँ पे असीसी के उपासना गृह में कार्य करते समय सीमाबुए ने उसे एक भित्ति पर संत फ्रांसिस का जीवन चित्रित करने को कहा। वहाँ उसने जिस शैली में कार्य किया Giotto ने, उससे रस्किन लिखता है कि परंपरा, आदर्शवाद तथा औपचारिक नियमबद्धता को छोड़कर प्रकृतिवादी साहसी कलाकार बन गया। ये Giotto के बारे में कहा था रस्किन ने। उसने कहा कि Giotto ने परंपराओं को, आदर्शवाद को, औपचारिक नियमबद्धताओं को छोड़कर प्रकृतिवादी साहसी कलाकार बन गया। Giotto ने रोम में भी कार्य किया और बिवेलिंग ऑफ सेंट फ्रांसिस तथा हेरोडस बर्थडे फीस्ट नामक चित्र भी Giotto ने बनाए। किंतु उसके सर्वश्रेष्ठ चित्र पादवा के एरिना चैपल की भित्तियों पर अंकित है। Giotto के एरिना चैपल में Giotto ने संत जोशिम, संत अन्ना, कुमारी मरियम तथा ईसा के जीवन चरित्रों का अंकन किया था। संभवतः ये चित्र 1306 अथवा 1309 ईस्वी में पूर्ण हुए। इन चित्रों में अंकित आकृतियों में अधिकाधिक घनत्व देखने को मिलता है, स्वाभाविकता का दर्शन होता है, भाव प्रवणता एवं नाटकीयता के दर्शन इन चित्रों के अंतर्गत हम देख सकते हैं। यह जो चित्र हैं ये Giotto के बनाए हुए हैं। इसके अंतर्गत आप देख सकते हो ईसा के जीवन चरित्रों का, मरियम, इन सब का अंकन Giotto ने किया। ये देखो, इन चित्रों के माध्यम से आप Giotto की कला शैली में उसके भाव प्रवणताओं को देख सकते हैं। 1320 ईस्वी के लगभग फ्लोरेंस के संत क्रोचे नामक स्थान के चार कक्षों का चित्र अलंकृत करने के लिए Giotto को आमंत्रित किया गया। इसमें से संत फ्रांसिस, संत जॉन the Baptist, Sant John evangelist तथा स्वर्गारोह स्वर्गारोहण के चित्र ही तीन कक्षों में शेष हैं। इसमें गोथिक मूर्तिकला का किंचित प्रभाव भी देखने को मिलता है। गोथिक कला के बारे में अगले ई लेक्चर में आपको बताएँगे। सीमाबुए की आकृतियों में एक प्रकार की जीवन शून्यता देखने को मिलती है और सुनहरी रंग के अत्यधिक प्रयोग के कारण रंग योजनाएँ भारी भारी सी लगती थी। वे जैसे रूढ़ काष्ठ प्रतिमाओं जैसी लगती जबकि Giotto की जो आकृतियाँ थी उसके अंतर्गत व्यक्तिगत विशेषताओं एवं मानवीय भावनाओं से वो परिपूर्ण लगती है। संयोजन उनमें अधिक यथार्थ तथा नाटकीय उत्साह से वे परिपूर्ण लगती है। Giotto की रंग योजनाएँ सीमाबुए से अधिक समृद्ध हैं। उसमें हल्केपन तथा उल्लास की ओर झुकाव है तथा चित्रण में प्रकृति की अधिकाधिक अनुकृति का प्रयत्न देखने को मिलता है। जहाँ कलाकारों की प्रशंसा होती है, वहाँ उनकी कुछ आलोचनाएँ भी होती है। उनके चित्रों में कुछ कमी, कुछ प्रशंसा देखने को मिलती है। तो कलाकारों ने Giotto के बारे में, आलोचकों ने Giotto के बारे में कुछ अपने मत दिए हैं कि गडरिया होते हुए भेड़ों को चराते समय भेड़ों को बार बार देखता था, फिर भी उन, उसने जो भेड़ों का अंकन किया वो आधुनिक दृष्टि से कुछ त्रुटिपूर्ण सा प्रतीत होता है। Giotto द्वारा अंकित भवन तथा वृक्षों की आकृतियाँ यथार्थ के निकट होते हुए भी बहुत छोटे छोटे आकारों में उसने बनाई। वे मानवाकृतियों के अनुसार न सही परिप्रेक्ष्य में है और न ही उसमें सही अनुपात है, ऐसी बातें आलोचकों ने कही है। फिर भी कुछ प्रशंसा भी है। उसने जो प्रयोग किए वे सर्वथा नवीन थे। देवीय भावयुक्त शांत आकृतियों के स्थान पर Giotto ने मानवीय भावों भावों से परिपूर्ण कार्यकलापों को प्रस्तुत करने वाला वह प्रथम गोथिक कलाकार था। उसने मानवीय भावों को विशेष महत्व दिया और वह प्रथम गोथिक कलाकार था। गोथिक कला के विषय में बताया जाएगा आपको। एक कलाकार ने उसके बारे में कहा कि प्रकृति में ऐसा कुछ भी नहीं जिसे Giotto चित्रित न कर सकता हो, वह भी ऐसा कि उसमें केवल सादृश्य न हो, बल्कि वह चित्र न लगकर वास्तविक वस्तु ही प्रतीत हो। Giotto एक वास्तुकार भी था। तेरह सौ चौंतीस ईस्वी में उसने कैथेड्रल के निर्माण का प्रधान वास्तुशिल्प बना दिया गया। फ्लोरेंस में उसने दो भवन आरंभ किए, कैथेल का पश्चिम पूर्व भाग तथा निकट स्थित टावर। ये टावर आज भी सुरक्षित है। आठ जनवरी तेरह सौ सैंतीस को Giotto की मृत्यु हो गई। फ्लोरेंस के महान कलाकारों में Giotto प्रथम था। वह तथा उसके शिक्षक सिमाबुए दोनों आधुनिक कला के जन्मदाता कहे जाते हैं।
इनके प्रयत्नों से बाइजेंटाइन कला की जो कठोरता चली आ रही थी, वह समाप्त होने लगी और उसमें स्वाभाविकता का धीरे धीरे समावेश भी होने लगा। वस्तुओं में ठोसपन और घनत्व आने लगा। Giotto द्वारा अंकित अनेक पैनल चित्र विश्व के कई संग्रहालयों जैसे Florence, Munich, Paris, Bologna, London, Washington आदि में सुरक्षित हैं। कुछ चित्रों में उसके सहायकों ने भी कार्य किया है। उफीजी के मेडोना, बर्लिन के कुमारी तथा फ्लोरेंस का ईसा की सूली का चित्र उसी की Giotto की कलाकृतियाँ हैं। अनेक परवर्ती कलाकारों ने उससे प्रेरणाएँ ली तथा यहाँ तक कि जैसे प्रसिद्ध कलाकार मेसेचियो तथा माइकल एंजिलो भी Giotto से प्रभावित हुए। कला के प्रशंसकों तथा आलोचकों ने उसकी बहुत सराहना की है। पंद्रहवीं सदी के कला संरक्षक मेडिसी लोरेंजा ने Giotto की समाधि पर कुछ पंक्तियाँ लिखवाई। वो यह है, देखो मैं वह हूँ जिसके दाहिने हाथ से सब कुछ संभव था, जिसके द्वारा मृत कला को नया जीवन मिला, कला और प्रकृति एकाकार हो गई, मैं क्योंकि मैं Giotto हूँ। ऐसी उसकी समाधि पर कुछ पंक्तियाँ मेडिसी लोरेंजो ने लिखवाई थी। श्री रो, श्री रॉबर्ट गोल्डवाटर का कथन है कि Giotto ने चित्रकला को यूनानी परंपराओं से हटाकर लैटिन स्वरूप प्रदान किया और उसे आधुनिक ढंग से प्रस्तुत किया। उसने पहले के सभी आचार्यों से अधिक दक्षता प्राप्त की। फ्लोरेंस की कला पर सिमाबुए तथा Giotto का बहुत प्रभाव पड़ा और अनेक कलाकारों ने इसका अनुसरण आगे चलकर किया। Giotto के कुछ प्रसिद्ध कलाकृतियाँ हैं जिसको आप इसके अंतर्गत देख सकते हो। ये Giotto ने बनाई और इनके चित्रों में हमें नाटकीयता, भाव प्रवणता देखने को मिलती है। यह कुछ कलाकृतियाँ हैं ईसा के जीवन चरित्रों से संबंधित हैं। इस प्रकार यह एक Giotto नामक प्रसिद्ध कलाकार है जिसका आगे चलकर इसके चित्रों का अनुसरण या कुछ प्रभाव माइकल एंजेलो जैसे, मैसेचियो जैसे कलाकारों पर प्रभाव पड़ा था।